नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज GIC प्रवक्ता इतिहास प्रैक्टिस सेट 15 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 14 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास के नाम से। तो उसमें आपको जो है पिछले प्रैक्टिस सेट 14 तक वीडियो देखने को मिलेगा। तो उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। इसके अलावा एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो जो साढ़े चार घंटे का है नहीं देखा है तो जाकर एक बार अवश्य देख लीजिए, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित में से कौन 16वीं शताब्दी में कर्नाटक में दासकूट आंदोलन से संबंध था? तो दासकूट आंदोलन पूछ रहा है, कौन संबंध था <coughs> कर्नाटक में? दिया है अकिंचन दास, पुरंदर दास, रैदास या रामदास। तो दासकूट आंदोलन से संबंधित था, कौन था इसमें? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा पुरंदर दास। बी वाला आंसर होगा पुरंदर दास। 16वीं शताब्दी में कर्नाटक में दासकूट आंदोलन से कौन संबंधित थे? पुरंदर दास। क्वेश्चन नंबर 2 है, दिया है इसमें निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है। चैतन्य वृंदावन, यही इसमें आंसर होगा, ए सही है। चैतन्य वृंदावन ये गलत है। इसके अलावा ज्ञानेश्वर आलिंदी सही है, तुकाराम दे ये भी सही है, ये देहू है, दे नहीं है। माधवाचार्य उडुपी ये भी सही है। लेकिन चैतन्य का ये संत दिया है और जन्मस्थल, तो चैतन्य का जन्मस्थल वृंदावन में नहीं है। कहाँ पर है? बंगाल के नदिया जिला में, बंगाल के नदिया जिला है। इनका जन्म हुआ था 1486 ईस्वी में और इनका प्रारंभिक नाम था विशंभर। कीर्तन भजन में ये विश्वास रखते थे, चैतन्य महाप्रभु के नाम से भी जाने जाते थे। क्वेश्चन नंबर देखिए 3, बीजक किसके वचनों का संग्रह है? बीजक गुरु नानक, बाबा फरीद, कबीर या रामानंद। तो बीजक जो है <clears throat> कबीर का संग्रह है, यानी कबीर के वचनों का संग्रह है।
तो बीजक जो है भक्ति आंदोलन का एक महत्वपूर्ण प्रवर्तक तथा रामानंद के सर्वश्रेष्ठ कबीर के जो वचन है उन्हीं का संग्रह है बीजक में, उन्हीं को संकलित किया गया है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, शेख सलीम चिश्ती की समाधि कहाँ पर है? लाहौर में, अजमेर में, आगरा में या फतेहपुर सीकरी में? तो शेख सलीम चिश्ती का पूछ रहा है समाधि कहाँ पर है, तो ये है फतेहपुर सीकरी में। डी आंसर होगा इसमें, फतेहपुर सीकरी में। तो फतेहपुर सीकरी में जो शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है या समाधि जिसको कहा जाता है, ये जो है सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। यही एकमात्र है सलीम चिश्ती का जो समाधि केवल सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। इसके अलावा फतेहपुर सीकरी में जितनी भी समाधियां हैं सबकी समाधि जो है लाल पत्थर से या लाल प्रकार के पत्थर से प्रयोग किया गया है। शेख सलीम चिश्ती के समाधि में सफ़ेद संगमरमर प्रयोग किया गया। इसके अलावा जितने भी फतेहपुर सीकरी मकबरा है सब में लाल पत्थर का, तो इसमें ध्यान देने वाली योग्य बात है। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिएगा, विठोबा उपासना लोकप्रिय थी। तो विठोबा उपासना लोकप्रिय थी कहाँ पर? गुजरात में, तमिलनाडु, बंगाल या महाराष्ट्र में। तो विठोबा उपासना लोकप्रिय थी कहाँ पर? महाराष्ट्र में। आंसर हो जाएगा डी इसमें, महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, किस सूफी संत ने कहा था कि हुनूज दिल्ली दूर अस्त, यानी दिल्ली अभी दूर है। तो यहाँ पर देखिए दिया है फरीद ने, निजामुद्दीन औलिया ने, और ऑप्शन है नसरुद्दीन चिराग दिल्ली या शेख बख्तियार काकी ने। तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट बी, निजामुद्दीन औलिया ने। तो निजामुद्दीन औलिया जो है चिश्ती संप्रदाय से संबंधित था ये, और शेख फरीद के सर्वाधिक प्रसिद्ध शिष्य था निजामुद्दीन औलिया। और हुनूज दिल्ली दूर अस्त, यानी दिल्ली अभी दूर है, ये कहा था किसके बारे में? गयासुद्दीन तुगलक के बारे में। गयासुद्दीन तुगलक से कुछ मतभेद हो गया था, इसी के परिप्रेक्ष्य में ये कहा था। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, मुगल साम्राज्य में काजी उल कुजात संबंधित था। तो काजी उल कुजात किससे संबंधित था मुगल साम्राज्य में? सार्वजनिक निर्माण से, वित्त से, न्याय से या पुलिस से? तो काजी उल कुजात संबंधित था किससे? न्याय से। इसका आंसर हो जाएगा सी, न्याय से। यानी मुगल साम्राज्य में जो काजी उल कुजात होता था वो प्रधान न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश जिसको कहते हैं, होता था। वही प्रत्येक प्रांतीय राजधानियों में काजियों की नियुक्ति भी करता था और वह जो है मुस्लिम कानून के अनुसार न्याय करता था, काजी उल कुजात।
क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, किस शासक के प्रशासन तंत्र में किरोड़ी शब्द का प्रयोग भू राजस्व विभाग के एक अधिकारी के लिए किया जाता है? किस शासक के प्रशासन तंत्र में किरोड़ी शब्द का प्रयोग भू राजस्व विभाग के एक अधिकारी के लिए किया जाता है? दिया है अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, शेरशाह या अकबर। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी अकबर के। यानी किस शासक के प्रशासन तंत्र में किरोड़ी शब्द का प्रयोग भू राजस्व विभाग के लिए, भू राजस्व विभाग के एक अधिकारी के रूप में किया जाता था? अकबर के। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका डी अकबर। क्वेश्चन नंबर नौ है सुमेलित करने वाला, तो चलिए इसको सुमेलित करते हैं। 1527 में क्या हुआ था? खानवा का युद्ध हुआ था, यानी एक का थ्री। 1556 में क्या हुआ था? तो अकबर का जो है ये राज्यारोहण हुआ था। पंद्रह सौ उन्यासी में क्या हुआ था? मजहर की घोषणा की गई थी। और सोलह सौ अंठावन में क्या हुआ था? औरंगजेब का बनारस फरमान जारी किया गया था। इस प्रकार ये सुमिलित है, इसमें ऑप्शन मैं नहीं लिखा हूँ, केवल सुमिलित करके दिखा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, दिया है औरंगजेब के शासनकाल में निम्नांकित यूरोपीय यात्रियों में से कौन आया था? अधोलिखित कूट में से अपना सही उत्तर, यानी कौन यूरोपीय यात्री औरंगजेब के शासनकाल में आया था। पांच यहाँ पर दिया है कूट, हालांकि इसमें कूट एक दो तीन वाला जो है हम ऑप्शन नहीं लिखे हैं, केवल डायरेक्ट दे दिए हैं। तो औरंगजेब के शासनकाल में कौन कौन आया था बताना है इसमें। विलियम हाकिंस, ये औरंगजेब के शासनकाल में नहीं आया था, ये जहांगीर के काल में आया था विलियम हाकिंस। फ्रांसिस बर्नियर ये आया था, दूसरा नंबर देखिए फ्रांसिस बर्नियर जो औरंगजेब के शासनकाल में आया था। निकोलो कोंटी ये भी नहीं आया था। जेबी ट्रवर्नियर तो ये भी आया था औरंगजेब के शासनकाल में। निकोलो मंची ये भी आया था औरंगजेब के शासनकाल में। दो चार पाँच इसमें तीन लोग आए थे इसमें औरंगजेब के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, निम्नलिखित को उसके निर्माण की तिथि के क्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से उत्तर चुनिए। दिया है आगरा फोर्ट, फतेहपुर सीकरी, कुतुब मीनार, ताजमहल। इसमें सबसे पहले कौन बना, उसके बाद कौन बना। तो इसमें देखिए सबसे पहले बना था कुतुब मीनार, तो सी वाला ऑप्शन आपका दो दिया, यहाँ भी दिया है यहाँ भी दिया है। कुतुब मीनार के बाद बना था, दोनों में ए है तो स्वाभाविक है कुतुब मीनार के बाद आ जाएगा आगरा, सी ए। इसके बाद देखिए बना था फतेहपुर सीकरी, फतेहपुर सीकरी ये पंद्रह सौ बहत्तर में, डेट अगर देखेंगे पंद्रह सौ तो, और सबसे लास्ट में बना था ताजमहल सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में। कुतुब मीनार की बात करें तो बारह सौ बारह ईस्वी में, और आगरा फोर्ट की बात करेंगे तो ये पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में बना था, ये डेट अगर याद करेंगे तो इस हिसाब से इसका क्रम देखेंगे डेट के अनुसार, तिथि क्रम के अनुसार, तो इसमें डी वाला आंसर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, फतेहपुर सीकरी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसमें कौन सा कथन सत्य नहीं है? दिया है इसका निर्माण प्राय एक पीढ़ी में हुआ, ये तो सही है। निरपवाद रूप से गहरे लाल रंग के बलुए पत्थर का प्रयोग है, ये गलत है, यही सही नहीं है इसमें। इसके अलावा मरियम का घर ईरानी भित्ति चित्रों से सज्जित है, ये भी सही है। संरचनाएं धर्मनिरपेक्ष तथा धार्मिक दोनों ही थे, ये भी सही है। बी इसका आंसर हो जाएगा, बी जो है फतेहपुर सीकरी के संबंध में सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, तेरह नंबर, निम्न में से कौन मुगल चित्रकला की विशेषता नहीं है? मुगल चित्रकला की विशेषता नहीं है। धार्मिक दृश्य, दरबारी तथा सांस्कृतिक दृश्य, युद्ध के दृश्य, पौराणिक गाथाएं। तो कौन इसमें जो है चित्रकला की विशेषता नहीं है? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका ए। तो मुगल काल में जो है धार्मिक दृश्य जो है चित्रकला की विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, फोर्ट विलियम किस राज्य में स्थित है? फोर्ट विलियम किस राज्य में स्थित है? तो फोर्ट विलियम जो है दिया है केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल। तो ये है पश्चिम बंगाल में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, दिया है निम्न विदेशी निम्न विदेशी शक्तियों ने भारत में अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित किया, उनके भारत में प्रवेश की तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें विदेशी व्यापारी आए थे, कौन पहले आया था यही इसको आपको सजाना है। हालांकि इसमें जो है option A B C D वाला इसको हम नहीं लिखे हैं, डायरेक्ट दे दिए हैं। तो चलिए सबसे पहले पता ही होगा कौन आया था। सबसे पहले एक नंबर पर पुर्तगाली आया था, सबसे पहले पुर्तगाली, उसके बाद दूसरे नंबर पर डच, तीसरे नंबर पर ब्रिटिश आए थे और सबसे लास्ट में फ्रांसीसी आए थे। ये क्रम था, पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश और फ्रांसीसी। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, वास्को डिगामा कालीकट किस वर्ष में पहुंचा था? चौदह सौ नब्बे, चौदह सौ बानवे, चौदह सौ छियानवे, चौदह सौ अंठानवे। तो वास्को डिगामा कालीकट किस वर्ष पहुंचा था? चौदह सौ अंठानवे। डेट पूछेगा तो सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को कालीकट पहुंचा था। कालीकट के शासक थे जिनकी उपाधि जमरीन थी, मैत्रीपूर्ण व्यवहार किया था इनके साथ। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, निम्नलिखित में से किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को बजरंगा की कैथरीन से विवाह में बंबई दहेज में दिया था? किसने दिया था ये पूछ रहा है क्वेश्चन। डच ने, पुर्तगाली ने, स्पेनी ने या फ्रांसीसी ने? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, पुर्तगाली ने। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित में से कौन सा पहला किला था जिसे शिवाजी ने जीता था? पहला किला दिया है जावली, प्रतापगढ़, तोरना, रायगढ़। तो पहला किला कौन था जिसको शिवाजी ने जीता था? तो इस किले का नाम था तोरना, तोरना किला। ये जीत किए थे सोलह सौ तिरालीस ईस्वी में, बीजापुर में है ये तोरना का किला। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्नलिखित में से किस किले में राजा राम मुगलों के घेरे में आठ वर्षों तक रहे? ये रहा। दिया है कोल्हापुर, सतारा, जिंजी या पुरंदर। तो राजा राम मुगलों के घेरे में आठ वर्षों तक रहा किस किले में? तो उस किले का नाम था जिंजी किला, जिंजी किले में। क्वेश्चन नंबर बीस है, कथन कारण से दिया है शिवाजी की आठ मंत्रियों की परिषद अष्ट प्रधान किसी प्रकार से कैबिनेट नहीं थी। सही है ये। आठों मंत्री शिवाजी के सचिव की भांति कार्य करती, ये भी सही है। यानी ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या भी करता है, तो इसमें आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, शिवाजी के अभियानों में से कौन अनुक्रम सही है? शिवाजी के अभियानों में से कौन सा अनुक्रम इसमें सही है? इसमें ए वाला आंसर सही है, पहले चाकन, इसके बाद सूपा, फिर सूरत पर प्रथम आक्रमण, फिर बीजापुरी कर्नाटक अभियान किए थे। ये क्रम से है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, निम्नलिखित में से किस औरंगजेब के उत्तराधिकारी का शासनकाल सबसे कम था? किस औरंगजेब के उत्तराधिकारी का शासनकाल सबसे कम था? अब देखिए इसमें ऑप्शन के अनुसार अगर देखा जाए तो जहांदार शाह का शासनकाल कम था, यानी इन चारों में। नहीं तो अगर वैसे देखा जाए टोटल शासकों में तो रफ़ी उद दर्जात शासक था जिसका शासनकाल सबसे कम था तीन महीने का, लेकिन इसमें ऑप्शन में नहीं दिया, इस ऑप्शन के अनुसार पूछ रहा है इसमें, तो रफ़ी उद दर्जात नहीं होगा यहाँ पर, जहांदार शाह सबसे कम शासनकाल था इसका।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, सत्रह सौ इकसठ में पानीपत के तृतीय युद्ध के समय कौन पेशवा था? बाजीराव या बालाजी बाजीराव, माधोराव या बाजीराव? तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका बी, बालाजी बाजीराव। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को हुआ था पानीपत का तृतीय युद्ध। मराठों के पेशवा बाजीराव, बालाजी बाजीराव थे इसमें, जिसमें मराठों की हार भी हुई थी। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन और आशीर्वाद से की थी? गुरु गोविंद सिंह, गुरु हरगोविंद, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, गुरु अर्जुन देव ने। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और अंतिम क्वेश्चन है, बंगाल के किस नवाब ने यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी? तो बंगाल के किस नवाब ने जो है यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी? तो उस नवाब का नाम पूछ रहा है, ऑप्शन दिया है मीर जाफर, मीर कासिम, अलवर्दी खान, नजमुद्दौला। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी, अलवर्दी खां। अलवर्दी खां। तो इसने जो है बंगाल के नवाब था, यूरोपियों की तुलना मधुमक्खियों से की थी, मधुमक्खियों की उपमा दी थी और ये भी कहा था कि अगर उन्हें न छेड़ा जाए तो वे शहद देंगे, अगर छेड़ा जाए तो वे काट काट कर मार डालेंगे। अंग्रेजों के परिप्रेक्ष्य में ऐसा कहा गया था, अलवर्दी खां ने कहा था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।